है है फ्रेंट्स मैं सानुचुद आप सबों को अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं और आज जो वीडियो में आपनों के लिए काया हूं वह छत का रेलिम बनाने के लिए सिखाऊंगा और दिखाऊंगा कि किस किस चीज के सहाइटा से और कर्षे बनाया जाता ह है तो देखिए आप सबों के बीच यह देखे होंगे स्क्वाइर पैप और यह सवाइनची स्क्वाइर पैप जिसका लेंद 20 पित का था और यह गोल पैप इसका वी लेंद जो है को विस्वाइब काएगा यह देड़ीं ची मोथी है इसकी सहाइथा से आपको मैं बनाने कर तो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं कि यह स्क्वाइर पाइप का मैं साचा बनाया हूं जो कि निसीत दूरी के अकार पर बरावत साथ बना हुआ और यह उपर जो है यह गोल पाइप आपको लगा हुआ है अब दिखाने जा रहा हूं मैं कि इसमें मैं जो डिजर्णिंग करू करूंगा और कैसे करूंगा डिजर्णिंग आप लोगे सामने स्क्वाइर रड की सहतास करूंगा जो कि चार सूती मोटी है देखिए मैं आप इसको फीटा से नाप रहा हूं जो इतना सैजिस में लगेगा तो देखिए पहले इसको मैं नाप लिया इसके वाजिकों गयंड के एक इस इसको मुझे मूरना एक राट ट्रा इसको मूरना घटेंगे पर इसको शिजा करने बाद इसको को ने के से गिए कि इसको देख लेंगे कि बराबर हो रहा है ना कि बराबर में इसको मिला लेंगे कि इसको मोड लिया हूं और इसको आपको वेल्डिंग करके दिखाऊंगा इस डिजैन में तो देखिए मैं यह चुह है पुरा मोड लिया हूं सबको इसके बाद इसको वेल्डिंग कर रहा हूं कि यहां देखिए मैं इसको जो नापी किया हूँ इसका जो है सबका जो खांच है एक दुश्रे के बीच की दूरी होगा वह बराबर होगा इसको मैं वेल्डिंग करने का रहा हूँ आप लग देख रहा हूँ इस तरह से मैं इनको बठाया हूँ अब और वेल्डिंग कर रहा हूँ तो अब आप डेख रहे हैं कि यह जो रेलिंग है यह त्यार हो चुका है इसमें सिर्फ नीचे की और बेरा लगाने के लिए बांकरी है जो सिमेंट और बालू के साहता से जाम होगा तो आप सोबके बिच यह रेलिंग त्यार हो चुका है अब उमीद करते हैं कि आप लोग इन वीडियो को देखकर इसकी जो खामिया होगा वो बताने का कोशिश करेंगे और यसे मेरे यूट्यूब चैनल सानुशुद जो है उसे शब्सक्राइब करेंगे लाइक करेंगे और वीडियो पर कमेंट देंगे और शेयर करने की कोशि लेगा और आगे जो वीडियो लाओंगा मैं बहुत अच्छान लाने का कोशिश करूँगा तो लिक लिए जाहिंद जाह भारत